नमस्कार, आप सभी का स्वागत, अभिनंदन। आज हम चर्चा करेंगे एक महत्वपूर्ण सिद्धांत जिसको संरचनावाद के नाम से जाना जाता है। संरचनावाद विगत कुछ वर्षों में बहुत लोकप्रिय हुआ, महत्वपूर्ण हो गया और संरचनावादी समीक्षा दृष्टि ने समीक्षा जगत का, समीक्षकों का ध्यान आकृष्ट किया। संरचनावाद की अवधारणा के प्रवर्तक के रूप में फ्रांस के बहुत ही चर्चित और प्रसिद्ध भाषा वैज्ञानिक फर्दिनांद डी सस्यूर को माना जाता है, वही इसके प्रवर्तक कहे जाते हैं। अठारह में उनका जन्म और 1913 में उनका निधन ऐसा माना जाता है। तो संरचनावाद सस्यूर के साथ उसको जोड़कर उसकी चर्चा, उसकी अवधारणा, उसकी सैद्धांतिकी, इस पर हमेशा बात की गई। संरचनावाद से अभिप्राय क्या है? संरचनावाद का अभिप्राय है किसी भी साहित्य, साहित्यिक रचना या कविता का सृजन, यानी उसकी उसकी पूरी संरचना किस दृष्टि से निर्मित होती है, किस दृष्टि से उसका सृजन, उसका रूप, उसका प्रारूप तय होता है, यह उसकी संरचना है। संरचनावाद एक दृष्टि है और साहित्य शाब्दिक संरचना के रूप में हमारे सामने आता है, यानी साहित्य का सृजन शब्दों के योग से होता है, तो शब्दों की संरचना की बुनावट ही संरचनावाद के मूल में काम करती हुई दिखाई देती है। इसलिए प्रत्येक वस्तु जिसके कई घटक तत्वों के संश्लेष से निर्मित होते हैं, ये घटक एक तरफ तो परस्पर संबद्ध होते हैं, उनमें एक आंतरिक अन्विति होती है, एक आंतरिक लय होती है, और दूसरी तरफ वो पूर्ण निर्मिति के साथ उनका जो संतुलित संश्लेष है वो अलग से दिखाई भी देता है। यानी साहित्यिक शाब्दिक संश्लेष ही संरचनावाद का मूल आधार है। संरचनावाद की जब स्थापना हुई तो सस्यूर ने एक कोर्स इन जनरल लिंग्विस्टिक्स नामक पुस्तक लिखी, कोर्स इन जनरल लिंग्विस्टिक्स। इस पुस्तक के माध्यम से उन्होंने दी लॉन्ग, जिसे अंतर्वैयक्तिक भाषा व्यवस्था कहा है, अंतर्वैयक्तिक भाषा व्यवस्था, ल लॉन्ग कहा। ये ल लॉन्ग जो है, ये बहुत महत्वपूर्ण तकनीकी या पारिभाषिक शब्द के रूप में हमारे सामने उभरता है। और दूसरा ल परोल है, जिसको पैरोल कहते हैं, ल पैरोल। अब अगर ल लॉन्ग में अंतर्वैयक्तिक भाषा व्यवस्था काम करती है तो ल पैरोल में व्यक्ति विशेष की भाषा काम करती है। इसलिए इसे व्यक्ति विशेष की भाषा का दर्जा दिया भी गया है। तो जब हम व्यक्ति विशेष की भाषा का विश्लेषण करें तो ल पैरोल के अंतर्गत करें, और जब हम अंतर्वैयक्तिक यानी व्यक्तियों के परस्पर संवाद, परस्पर आदान प्रदान की भाषा का अध्ययन करें तो उसे the long के रूप में विवेचित विश्लेषित करते हैं। पैरोल के आधार पर भाषा के नियमों का अनुसंधानी संरचना कहलाता है। ये जो पैरोल की पद्धति है उसमें, और जो प्रसिद्ध नृतत्ववेत्ता लेवी स्ट्रॉस हैं, उन्होंने संरचनावाद को मिथक के अध्ययन पर लागू किया है। यानी मिथकों का अध्ययन जो है वो संरचनावाद का आधार है। लेवी स्ट्रास जो मिथक को विशुद्ध मानसिक रूपात्मक क्रिया मानते हैं, और लेवी स्ट्रास ने मिथक को लॉन्ग मानते हुए इसके अलग-अलग रूप पैरोल के रूप में व्याख्यायित किए हैं। संरचनावाद इतिहास और दृष्टि के रूप में जब हमारे सामने आता है तो सस्यूर को संरचनावाद का प्रवर्तक मानते हुए हम यह देखते हैं कि उन्होंने भाषा के विश्लेषण के जरिए संरचनावाद की नींव स्थापित करने का एक महत्वपूर्ण और उल्लेखनीय कार्य किया है। भाषा के विश्लेषण के जरिए संरचनावाद की नींव रखने का काम सस्यूर करते हैं और ये वास्तव में एक महत्वपूर्ण प्रदेय उनका माना जाता है। सस्यूर के अनुसार शब्दों के अर्थ बाहरी दुनिया की चीजों, भावी वस्तुओं के संदर्भ से निर्धारित नहीं होते। वो कहते हैं कविता में, कहानी में, उपन्यास में या नाटक में जिन शब्दों का प्रयोग होता है, उन शब्दों के भीतर जो अर्थ होते हैं वो बाहर की दुनिया से चालित नहीं होते, वो भावी वस्तुओं के संदर्भ से निर्धारित नहीं होते, बल्कि ये संकेतों के जरिए ही निर्धारित होते हैं। इसलिए भाषा की परिभाषा जब देते हैं तो वह उच्चरित सार्थक वाक प्रतीकों की ध्वनि के रूप में उसकी चर्चा की जाती है, एक यादृच्छिकता के साथ जोड़कर उसकी बात की जाती है।
सस्यूर ने संकेतों को दो हिस्सों में तोड़कर या विभक्त करके हमारे समक्ष रखा। एक संकेतक, जिसे वो सिग्निफायर कहते हैं, और एक संकेतित, जिसे वो सिग्निफाइड कहते हैं। संकेतक यानी सिग्निफायर यह एक वह हिस्सा है जो पृष्ठ पर लिखा जाता है, जो मुद्रित होता है, जो टंकित होता है। और संकेतित या सिग्निफाइड यह हमारे मस्तिष्क में एक तस्वीर बना देता है। तो हम पृष्ठ पर लिखे हुए हिस्से को जब पढ़ते हैं, आत्मसात करते हैं, तो एक बिंब हमारे मनोमस्तिष्क पर उस लिखे हुए कथ्य के मूल का, भाव का या मर्म का वह अंकित हो जाता है, उसका एक चित्र बन जाता है। यही तो वाक प्रतीक है। जैसे हम किसी पृष्ठ पर जाल लिखते हैं तो यह संकेतक यानी सिग्निफायर है, और जाल की जो तस्वीर हमारे मनोमस्तिष्क में बनती है वह सिग्निफाइड है। भाषा की परिभाषा देते हुए भाषाविदों ने, भाषा वैज्ञानिकों ने इस तरह के तमाम उदाहरणों से इस बात को स्पष्ट किया कि भाषा उच्चरित सार्थक वाक प्रतीकों की एक ऐसी यादृच्छिक व्यवस्था है जिसके माध्यम से सामाजिक सांस्कृतिक समुदाय के लोग परस्पर विचार विचार विनिमय करते हैं, आदान प्रदान करते हैं, आदि आदि। तो ये जो एक वाक प्रतीक हैं, वाणी के शब्द के प्रतीक हैं, प्रतीकार्थ हैं, वो महत्वपूर्ण हो जाते हैं, वही हमारे मस्तिष्क पर अंकित हो जाते हैं, एक चित्र बनता है, और वही भाषा के शब्द की सार्थकता का द्योतक भी होता है। यदि वो चित्र नहीं बन रहा तो वह उसे निरर्थक सा घोषित करने लगता है। इसलिए सस्यूर की ये मान्यता है, ये स्पष्ट मानना है कि सिग्निफायर यानी संकेतक और सिग्निफाइड यानी संकेतित, इनमें एक यादृच्छिक संबंध होता है, एक आर्बिट्रेरी संबंध बन जाता है। इस यादृच्छिक संबंध को वो तर्कहीन मानते हैं, उसमें कोई लॉजिक नहीं होता, उसमें कोई तार्किकता काम नहीं करती कि हमने किसी पंख वाले को पंखा कहना है या बिना पंख वाले को भी पंखा कह सकते हैं। बिना पंख वाला भी पंखा है। हम चार पाए वाले को ही चारपाई कहेंगे या किसी और को भी चारपाई कह सकते हैं। पलंग किसे कहें, कुर्सी किसे कहें, मेज किसे कहें, आदि आदि। तो ये तर्कहीनता उसके साथ वो उसकी बात वो करते हैं। इसलिए संरचनावाद के मूल सिद्धांत को वो विस्तार देते हुए कहते भी हैं कि भाषा शास्त्र से बाहर के विज्ञान में इसे लागू किया जाना चाहिए, किया किया जा सकता है। उनका मानना है कि संरचनावाद को भाषा विज्ञान से साहित्य के क्षेत्र में रोमन याकोबसन के द्वारा प्रतिष्ठित किया गया था।
रूस के रूपवादी आंदोलन से जुड़े याकोबसन के द्वारा 1920 में या उसके आसपास प्राग में यान मुकारोवस्की के साथ मिलकर एक संरचनावादी काव्यशास्त्र का निर्माण किया गया, उसका विकास किया गया। संरचनावादी काव्यशास्त्र, फ्रांसीसी संरचनावाद के संस्थापक क्लाउड लेवी स्त्रास, जो सन 1960 के आसपास का जिनका समय है, पहले दार्शनिक थे जिन्होंने संरचनावाद का इस्तेमाल संस्कृतियों के अध्ययन के संदर्भ में किया। तो संरचनावाद की भूमिका साहित्य से जुड़ी, भाषा से जुड़ी और संस्कृति के अध्ययन से भी जुड़ गई। क्लाउड लेवी संत्रास संस्कृतियों की संरचना में मिथकों के अध्ययन में संरचनावाद को लागू करते हैं और यह भी मानते हैं कि हर मिथक भी छोटे मिथकीय हिस्सों से निर्मित होता है। बहुत से मिथकीय हिस्से होते हैं और वो अनेक हिस्से जब मिल जाते हैं तो एक मिथक बड़ा बन जाता है और इन हिस्सों को वो माइथम नाम देते हैं। संरचनावाद और साहित्य के परस्पर रिश्तों पर विचार करते हुए इसी दृष्टि से वो कहते भी हैं कि संरचनावाद को साहित्य के क्षेत्र में प्रचारित प्रसारित करने का यदि मुख्य श्रेय है किसी को तो वो रोलां बार्थ को जाता है। रोलां बार्थ ने संरचनावाद की व्याख्या द फैशन सिस्टम नामक पुस्तक में की थी। रोलां बार्थ के अनुसार हमें साहित्यिक कृति को एक विशिष्ट एकता से युक्त संपूर्ण संरचना के रूप में देखना चाहिए। एक विशिष्ट एकता से युक्त संपूर्ण संरचना के रूप में देखना चाहिए। इसका मतलब कृति को हम उसके अंग उपांगों के माध्यम से नहीं देख सकते, उसे समग्रता के साथ, उसे इन टोटलिटी देखने की कोशिश करनी चाहिए। यह संपूर्ण रचना परत दर परत इतनी जटिल होती है कि इसे अंगभूत उपसंरचनाओं जैसे ध्वनि, जैसे छंद, जैसे बिंब, जैसे पदविन्यास, इनके गुम्फन के रूप में देखा जा सकता है। रोलां बार्थ ने यह स्वीकार किया कि साहित्य निर्माण में पाँच नियम काम करते हैं। कोई भी रचनाकार या साहित्यकार जब किसी साहित्यिक रचना का सृजन करता है, चाहे वो कथात्मक हो, काव्यात्मक हो, औपन्यासिक हो या नाटकीय हो, तो वह उसमें पाँच नियम काम करते हैं। पहला, उसकी व्याख्या, यानी उसके भीतर निहित अर्थ क्या है और उस अर्थ को व्याख्यायित किए बिना उस रचना के साथ न्याय नहीं किया जा सकता। फिर दूसरा, चिन्ह संहिता।
और तीसरा प्रतीकात्मकता, और चौथा क्रिया व्यापार संहिता, और पांचवा सांस्कृतिक दृष्टि। इन पाँच तत्वों के आधार पर, इन नियमों के आधार पर पूरा पाठ क्रमशः गुजरता है, अग्रसर होता है। तो संरचनावाद को मार्क्सवादी परंपरा में स्थान देने का श्रेय अगर किसी को जाता है तो वो लुई अल्थ्यूसर को दिया जाता है। साहित्य संबंधी संरचनावाद की पाँच महत्वपूर्ण मान्यताएँ हमारे सामने आई तो इसी कारण आई। एल एस रोडिएज की पुस्तक बुक्स एब्रॉड के हवाले से साहित्य संबंधी संरचनावाद की पाँच मान्यताएँ जिनको उन्होंने रेखांकित किया, वो इस प्रकार हैं। पहली, संरचनावाद के अनुसार किसी कृति की संरचनाओं के विश्लेषण के माध्यम से उसका अर्थ निश्चित किया जा सकता है। संरचनावाद क्या है? अगर इसको समझना है तो किसी भी रचना की संरचना के विश्लेषण के माध्यम से हम उसके अर्थ तक पहुँचने का, उसके अर्थ के बोध का प्रयास कर सकते हैं, किया जा सकता है। फिर कहते हैं ऐतिहासिक और जीवनी परक आलोचना पद्धतियों से उत्पन्न जो मोह है, उस मोह भंग की समस्या का समाधान भी संरचनावादी पद्धति से ही होता है। ऐतिहासिक और जीवनी परक आलोचना पद्धतियों से जो मोह भंग की समस्या पैदा होती है, उसका समाधान भी इसी पद्धति से किया जाता है। फिर वो कहते हैं ऐसा आलोचनात्मक दृष्टिकोण जो पाठ के संदर्भ में, क्योंकि पाठ केंद्र में है, पाठ के संदर्भ में स्रोत की अवहेलना करता है, अभिप्राय की अवहेलना करता है, परोक्षतः वही संरचनावादी होता है। और चौथा, संरचनात्मक विश्लेषण, मनोविश्लेषण या मार्क्सवाद से प्रभावित वर्गीकरण की पद्धति से पूर्णतः मुक्त होता है। तो संरचनात्मक विश्लेषण, मनोविश्लेषण या मार्क्सवाद से प्रभावित जो भी वर्गीकरण की पद्धतियाँ हैं उनसे मुक्त रहता है। और संरचनावाद देश काल की दृष्टि से दूरस्थ रचनाओं के विश्लेषण में सर्वाधिक सफल होता है। लेकिन एक आलोचक समकालीन रचना की संरचनात्मक व्याख्या करके उसका एक नया अर्थ, उसकी एक नवीन मर्म स्थिति को उद्घाटित कर सकता है, उसके अंदर बैठे हुए अर्थ को उद्घाटित कर सकता है। साहित्य के क्षेत्र में संरचनावादी दृष्टि की कुछ सीमाएँ भी हैं। संरचनावादी दृष्टि से साहित्य रूप की मीमांसा और साहित्य की भाषिक संरचना की शैली वैज्ञानिक विवेचन में मदद करता है, लेकिन साहित्य के इतिहास बोध में उसकी भूमिका नहीं दिखाई देती। संरचनावादी साहित्य में जब चिंतन की बात आती है तो पाठ विश्लेषण अधिक महत्वपूर्ण हो जाता है, जबकि साहित्य इतिहास के लिए पाठ और उसके सामाजिक संदर्भ, जिसमें सामाजिक, कलात्मक, ऐतिहासिक संदर्भ सारे आ जाते हैं, उनका द्वंद्वात्मक संबंध महत्वपूर्ण हो जाता है। तो साहित्य चिंतन में और संरचनावादी दृष्टि में इन दोनों में अंतर थोड़ा दिखाई देता है। साहित्यिक क्षेत्र में रचना के व्यस्त और निरस्त मूल्य तथा पाठक की मूल्य चेतना, इस पर रचना में व्यक्त मूल्यों के प्रभाव का आकलन भी आवश्यक माना गया है। जबकि संरचनावाद केवल कृति के वस्तुनिष्ठ, स्वायत्त और निर्वैयक्तिक रूप के विश्लेषण पर तक ही सीमित रहता है, बल देता है। साहित्यिक कृति की भाषा और सौंदर्य शास्त्रीय अवधारणा, इनके महत्वपूर्ण आयामों को भी जब हम देखते हैं तो संरचनावाद रचना को मात्र शाब्दिक या भाषिक संरचना तक सीमित रखता है। संरचनावाद साहित्यिक कृतियों की संरचनाओं की समकालीनता, साहित्यिक कृतियों की संरचनाओं की समकालीनता की खोज करता है और रचना की वर्तमान स्थिति पर विचार करते हुए साहित्य का इतिहास, रचना की ऐतिहासिकता और वर्तमान स्थिति के द्वंद्वात्मक संबंध, इन दोनों का विवेचन करता है। इस तरह हम देख सकते हैं कि संरचनावाद इतिहास को नकारता है। लेवी स्ट्रॉस ने यह माना भी है कि संरचनाएँ शाश्वत होती हैं, काल विहीन होती हैं या कालोत्तर होती हैं, काल से ऊपर होती हैं। इसलिए वो काल की सीमाओं में, इतिहास की सीमाओं में उसे बांधना नहीं चाहते हैं। मानवतावादी मॉडल की चर्चा करते हुए वो कहते हैं, हमसे बाहर एक वास्तविक दुनिया और है जिसे हम तार्किक मस्तिष्क से समझ सकते हैं। भाषा में यह सामर्थ्य होता है कि वह इस वास्तविक दुनिया का कम और ज़्यादा चित्रण कर सकती है, किंतु भाषा लेखक की व्यक्तिगत वस्तु होती है। जो हम तय करते हैं उसे वह व्यक्त करती है, जो हम कहते हैं, सोचते हैं, उसका अर्थ हमें ज्ञात होता है और भाषा के माध्यम से हम उसे संप्रेषित करते हैं। इससे भाषा में जिसे मैं कहकर पुकारा जाता है वह लेखक के सत्य और अर्थ का केंद्र होता है। सत्य वह है जिसे मैंने ऐसा समझ लिया है। संरचनावादी इस मॉडल को नकार देते हैं और वो इस मत का खंडन करते हुए कहते हैं कि भाषा की संरचना यथार्थ को निर्मित करती है। अर्थ का उद्गम अस्तित्व या अनुभव से नहीं, अर्थ व्याकरण, चिन्ह, पैटर्न की व्यवस्था से होता है, वहीं से आता है। इसलिए अर्थ के केंद्र में व्यक्ति नहीं रहता, संरचना रहती है। इसी बात को आगे चलकर संरचनावाद की मूलभूत मान्यताओं के साथ जोड़ा गया तो बहुत से विचारकों ने उनका विरोध अस्तित्ववादियों और मानवतावादियों के रूप में किया। यानी जो अस्तित्ववादी थे और मानवतावादी चिंतक थे, उन्होंने इन मान्यताओं का विरोध किया। इसीलिए उत्तर संरचनावाद इतिहास दृष्टि के साथ हमारे सामने उभरा। उत्तर संरचनावाद के प्रभावशाली विद्वान जॉक देरिदा हैं।
और उत्तर संरचनावाद के विकास की स्थितियाँ सस्यूर के भाषा संबंधी चिंतन की सीमाओं को उजागर होने के साथ साथ प्रारंभ हुई और इसी कारण अनेक संरचनावादी उत्तर संरचनावादी की राह पर अग्रसर हो गए। तो उत्तर संरचनावाद ने संरचनावादियों के समक्ष जो प्रश्न चिन्ह खड़े किए थे, वो उनका उत्तर खोजने के लिए उत्तर संरचनावाद के साथ जुड़ गए। सातवें दशक के अंतिम वर्षों में शुरू हुआ उत्तर संरचनावादी रुझान, जिसमें संरचनावाद द्वारा पैदा की गई वैज्ञानिक वस्तुपरक अपेक्षाओं का प्रत्याख्यान किया गया। उत्तर संरचनावाद का ज़ोर भाषा के भीतर प्रपंचीकरण की प्रक्रिया पर रहा। इसलिए कह सकते हैं कि जहाँ संरचनावाद अर्थ को एक संकेतक से दूसरे संकेतक की भिन्नता का परिणाम मानता है, वहीं उत्तर संरचनावाद अर्थोत्पादन को किसी चिर प्रक्रिया का परिणाम मानने से इनकार कर देता है। संरचनावाद या संरचनावादी चिंतन में जो महत्व या जो संदर्भ या जो रेफरेंस उभर कर आते हैं, उन्हें उलट कर उत्तर संरचनावादियों ने डिफरेंस या विभेद के रूप में रेखांकित किया, महत्वपूर्ण स्थान दे दिया। कुल मिलाकर संरचनावाद और उत्तर संरचनावाद, ये दो समीक्षा की पद्धतियों के रूप में हमारे समक्ष उभर कर आए। ये दो अवधारणाएँ हमारे सामने उभर कर आईं। इसलिए विचारात्मक आग्रह से रचना की मुक्ति पर बल दिया गया। रचना के अभिप्राय के प्रति अवहेलनात्मक दृष्टि को रेखांकित किया गया। रचना को देशकाल से परे रखकर देखने का आग्रह किया गया और इन समस्त प्रवृत्तियों को संरचनावादी इतिहास दृष्टि का मूल आधार बनाकर संरचनावाद को और उत्तर संरचनावाद को हमारे समक्ष समीक्षकों ने, साहित्यालोचकों ने व्याख्यायित और विवेचित करने का प्रयत्न किया। तो ये नई चिंतन पद्धति और नई सैद्धांतिकी संरचनावाद और उत्तर संरचनावाद की इस रूप में हमारे सामने आती है। तो मित्रों, इस विषय को अब यहीं विराम देते हैं और नए विषय के साथ पुनः आपके समक्ष उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए, नमस्कार।